नमस्कार, मेरा नाम है ईशा भंडारी और आप देख रहे हैं Vocal News Shahdol. आज के समय में हर शहर, हर राज्य में कहीं ना कहीं बलात्कार की घटना सुनने को मिलती ही रहती है। कोई ना कोई मासूम सी लड़की हवस के दरिंदों का शिकार होती ही रहती है। आज ऐसी ही कुछ घटना पेश है आपके समक्ष, जहां थाना Rajendragram क्षेत्र अंतर्गत ग्राम पंचायत महौरा में बीते कुछ दिन पहले ही रात एक नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म कर हत्या का मामला सामने आया है। बारहवीं कक्षा में पढ़ने वाली ये छात्रा केकरिया ग्राम पंचायत की रहने वाली थी। दरिंदों के द्वारा दुष्कर्म कर देने के बाद पीड़ित को खलिहान में फेंक दिया गया था। पीड़िता को पहली बार सुबह नौ बजे देखा गया, जब वह जीवित थी और दर्द से कराह रही थी, जिसके एक घंटे बाद ही पीड़िता ने दम तोड़ दिया। जिस हादसे के चलते केकरिया गांव और पनका समाज के लोगों में आक्रोश उत्पन्न हो चुका है, और हो भी क्यों ना, और होना आवश्यक सी बात है। इसी के चलते इनके द्वारा थाना घेराव व सड़क जाम जैसी स्थिति आरोपी को जल्द गिरफ्तार की मांग करते हुए की गई है। अब समझने वाली बात यह है कि मांग क्यों की जा रही है अपने हक के लिए, अपने ही हक के लिए मांग कर रहे हैं लोग। लोगों में आक्रोश है क्योंकि प्रशासन द्वारा कोई कड़े स्टेप्स नहीं लिए गए हैं। अब उम्मीद है तो प्रशासन को इस ओर ध्यान देने की और इस केस को जल्द से जल्द सुलझाने की। धन्यवाद। आज की खबर में बस इतना ही। यदि आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, और यदि फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।